हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर Engineering Mathematics BSc student. अगर आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। यहाँ जो आई टेब है यहाँ पे जाके मेरे प्रीवियस Group Theory के वीडियोस एंड रिंग थ्योरी के वीडियोस आप देख लीजिए। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि आज मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा Class Equation. इसमें बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पे IIT-JAM, CSIR NET और इवन बीएससी में भी आप जब पढ़ते हो तब बच्चों को समझ में नहीं आती कि सर ये क्या है, इस पर बेस्ट प्रूफ आता है एग्जाम में इसकी Class Equation का, वो भी स्टूडेंट को मैं बताने वाला हूं। प्लस कुछ जो इंपॉर्टेंट ग्रुप्स हैं उनकी Class Equation मैं आपके सामने यहाँ पे बताने वाला हूं। पर स्टूडेंट मैं आपको बता दूं कि ये टॉपिक पढ़ने से पहले आपको सेंटर ऑफ ग्रुप के बारे में आइडिया होना चाहिए, नॉर्मलाइजर के बारे में आइडिया होना चाहिए, कॉन्जुगेट एलिमेंट के बारे में आइडिया होना चाहिए। ये सब मैंने आई टिप पे डाल रखा है, तो आप वहां पर जाके देख लीजिए। उसके बाद ये देखेंगे तो आपको बड़ा अच्छा समझ में आएगा। सो देखिए student, let G be a finite group, the number of element conjugate to a element A in G is the index of normalizer of A in G. इसमें यहाँ पे एक फार्मूला होता है, मैंने आपको जब पिछली क्लास में नॉर्मलाइजर के बारे में बताया था और मैं स्टूडेंट क्लास ऑफ ए के बारे में बता चुका हूं, तो ये क्लास ऑफ ए के बारे में आपको आइडिया है, नॉर्मलाइजर के बारे में आपको आइडिया है, ऑर्डर ऑफ ग्रुप के बारे में आपको आइडिया है। अब इन तीनों में जो रिलेशन होता है आज मैं वो आपके सामने डिस्कस करूंगा, इससे ही Class Equation के बारे में कहानी निकलती है, राइट। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि क्लास ऑफ ए का मतलब क्या होता है, वो सब एलिमेंट जो एक ही क्लास में है, है ना। नॉर्मलाइजर एलिमेंट, ऐसे नॉर्मलाइजर के बारे में क्या होता है कि नॉर्मलाइजर ऑफ ए का मतलब होता है कि ग्रुप के वो सभी एलिमेंट जो इस ए एलिमेंट के साथ क्या कर रहे हैं, कम्यूट कर रहे हैं, है ना। वो सभी एलिमेंट क्या आ जाएंगे, एन ए में जाएंगे, और वो उसका जो नंबर ऑफ एलिमेंट होंगे जो ए के साथ कम्यूट कर रहे हैं उसका ऑर्डर ग्रुप के ऑर्डर को डिवाइड करता है और वो हमेशा ऑर्डर ऑफ क्लास ए के बराबर होता है। ये हमारे पास ये स्टेटमेंट होता है। एग्जाम्पल देता हूं, इसमें मैंने आपको बताया था कि हमारे पास कोई अगर एस थ्री दे रखा है परमुटेशन ग्रुप, तो हम जानते हैं कि जो वन टू की जो नॉर्मलाइजर ऑफ वन टू होता है इसमें एक तो खुद आइडेंटिटी आता है और एक वन टू खुद एलिमेंट आता है। वापस से सो सर एग्जांपल देखिए, अगर हम यहाँ पे एक एग्जांपल लें एस थ्री का, दैट इज परमुटेशन ग्रुप, और स्टूडेंट परमुटेशन ग्रुप के बारे में अगर आपको आइडिया नहीं है तो आई पे जाके वीडियोस देख लीजिएगा। तो वन टू के अगर नॉर्मलाइजर ऑफ वन टू बात करें तो इसमें आइडेंटिटी एलिमेंट आता है और एक खुद वन टू आता है। तो हम जानते हैं कि इसके अंदर दो एलिमेंट आते हैं, तो इसका जो ऑर्डर होगा वो क्या होगा, टू होगा। तो अगर हम ये देखना चाहते हैं कि वन टू की क्लास में कितने एलिमेंट आएंगे तो हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, फार्मूला होगा order of G upon order of N A. तो ऑर्डर ऑफ जो जी है मतलब एस थ्री का ऑर्डर हमारे पास कितना होता है स्टूडेंट, सिक्स है, एंड ऑर्डर ऑफ एन ए इसके कितने आ रहे हैं स्टूडेंट, टू एलिमेंट आ रहे हैं, राइट। तो टू, तो इसको डिवाइड करेंगे तो थ्री आएगा, और वाकई में थ्री होते हैं क्योंकि क्लास ऑफ वन टू का मतलब होता है कि वो सभी एलिमेंट जिसका ऑर्डर टू है एस थ्री के अंदर वो इस वन टू की क्लास में जाएंगे, राइट। तो हम जानते हैं कि तीन एलिमेंट ही होते हैं, कौन कौन से होते हैं, तो वन टू होता है, एक वन थ्री होता है और एक टू थ्री होता है, राइट। तो ये तीनों एलिमेंट इस क्लास में जाएंगे, तो बिल्कुल इस, ये बिल्कुल इस इक्वेशन को क्या करता है, कंसेप्ट सेटिस्फाई करता है, राइट। सो सुन बात करेंगे Class Equation के बारे में। तो class equation of finite group क्या होता है, let G be a finite group and C A one, C A two and C A K are the distinct class in G.
Then G is union of all classes. सुन, जितने भी हमारे पास ग्रुप के एलिमेंट होते हैं उन सभी एलिमेंट की जो क्लास होती है उन सबका जो यूनियन होता है वो पूरा का पूरा ग्रुप के बराबर होता है। और Class Equation का मतलब यहाँ पे ये होता है कि हम इक्वेशन देख के ये आइडिया लगा सकते हैं कि यहाँ पे कितने एलिमेंट सेंटर में जाएंगे, बाकी कितने कितने एलिमेंट अलग अलग क्लासेस में जाएंगे, राइट। ये हम आइडिया Class Equation से लगा सकते हैं। सो देखिए, Class Equation का प्रूफ कभी एग्जाम में आ जाए तो आप आराम से कर सकते हैं। Class Equation मैंने अभी आपको बताया था कि जितने भी हमारे पास क्लास के एलिमेंट होते हैं उन सबका यूनियन करें तो वो जी बन जाता है, है ना। जैसे मान लीजिए हमारे पास S3 है तो S3 में हमारे पास आइडेंटिटी एलिमेंट आता है, फिर वो सभी एलिमेंट जिनका ऑर्डर टू है वो एक क्लास में जाएगा, वो सभी एलिमेंट जिनका ऑर्डर थ्री है तो वो अलग क्लास में जाएगा, और इन सबका यूनियन ले तो पूरा पूरा S3 बन जाता है, राइट। तो यही हम यहाँ पे करते हैं। अब हम क्या करेंगे सुन, इसका ऑर्डर निकालते हैं। तो order of G is equal to A belongs to J G order of C हो जाएगा। दोनों तरफ हमने ऑर्डर लगा दिया। अब होता क्या है स्टूडेंट, यहाँ पे क्या करेंगे हम सबसे पहले इसको अलग अलग समेशन में लिखेंगे। एक वो एलिमेंट जो सेंटर में जा रहे हैं और वो एलिमेंट जो सेंटर में नहीं जा रहे हैं, राइट। हमने क्या करा है, order of G is equal to, हमने यहाँ पे लिखा order of G is equal to ये हो जाएगा summation of A belongs to Z G, है ना, मतलब सेंटर में जाने वाले सभी element order of C A and plus summation A is not belongs to Z G, है ना, वो सभी एलिमेंट जो सेंटर में नहीं जा रहे हैं, राइट, उनको हम अलग लिखेंगे, है ना, ये ध्यान देने की जरूरत है। ओके, अब क्या होता है सुन, यहाँ पे जो भी एलिमेंट सेंटर में जाते हैं, है ना, वो सभी एलिमेंट कौन से होते हैं, वो सेंटर के एलिमेंट होते हैं, राइट, है ना। मतलब वो सभी एलिमेंट जो वो सभी एलिमेंट की क्लास जो कि सेंटर में जा रहे हैं, मतलब वो ए के साथ कम्यूट कर रहे हैं, अल्टीमेटली वो क्या होगा, सेंटर ही होगा एग्जैक्टली, है ना। तो इसको हम लिख सकते हैं order of G is equal to ये आएगा ऑर्डर ऑफ जेड जी, क्योंकि ये सेंटर के बराबर हो जाएगा, राइट, है ना। एंड ये हम इसको लिख देंगे प्लस ये आएगा summation A is not belongs to Z G and order of class of A हो जाएगा, राइट। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि अभी मैंने आपको बताया था कि ऑर्डर ऑफ क्लास है, सो ऑर्डर ऑफ क्लास ए की जो वैल्यू अभी मैंने आपके सामने बताई थी कि वो order of G upon order of N A के बराबर होती है। तो ये जो ऑर्डर ऑफ क्लास है इसकी जगह हम ये लिख सकते हैं order of G upon order of N A. तो हमारे पास जो इक्वेशन हो जाएगी वो क्या होगी, order of G is equal to order of Z G, है ना, प्लस इसकी जगह हम लिख सकते हैं समेशन यहाँ पे A belongs to A is not belongs to Z G and यहाँ पे आ जाएगा order of G upon order of N A हो जाएगा, राइट। तो सुन, ये हमारे पास क्या हो जाती है, Class Equation हो जाती है। और यही मैंने यहाँ पे समझाने की कोशिश करी है, ये सुन, यही मैंने आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश करी है कि ये हमारे पास क्या होता है, सुन, आ, ये हमारे पास यहाँ पे क्या होता है कि जब भी हमारे पास A is belongs to Z G और A is not belongs to Z G, ये हमारे पास जेड जी के बराबर हो जाता है। और ये हमारे पास ऑर्डर ऑफ क्लास ए और सुन, ऑर्डर ऑफ क्लास ए की वैल्यू हमारे पास order of G upon order of N A होता है। ये उठा के हम यहाँ रखेंगे तो ये हमारे पास क्या हो जाएगी, Class Equation में जाती है। और इसी, इसी को हम Class Equation बोलते हैं। मतलब किसी भी ग्रुप की Class Equation लिखनी है तो हम यहाँ पे सबसे पहले लिखेंगे वो सभी एलिमेंट जो सेंटर में जा रहे हैं, बाकी जो अलग अलग क्लास के एलिमेंट है उसको हम अलग अलग यहाँ पे प्लस करके लिख देते हैं, राइट। अब मैं कुछ एग्जाम्पल दूंगा जिससे आपको चीजें यहाँ पे समझ में आएगी।
सो सुन देखिए यहाँ पे example number one, let G be the abelian group of order n, then the class equation will be order of G is equal to order of Z. जी मैं आपको बता दूं कि अगर कोई भी ग्रुप अबिलियन है तो मैं आपको यहाँ पे बताया भी था स्टूडेंट कि जेड जी किसके बराबर हो जाएगा, स्टूडेंट जी के बराबर हो जाएगा। तो इसका जो ऑर्डर होगा वो हमारे पास क्या होगा स्टूडेंट, ग्रुप के ऑर्डर के बराबर हो जाएगा। और मैंने आपको बताया था कि जो Class Equation होती है उसके Class Equation में मैंने आपको बताया था यहाँ पे कि जो Class Equation होती है उसमें सबसे पहला जो एलिमेंट होता है वो सेंटर वाला होता है, बाकी फिर अलग अलग ऑर्डर के एलिमेंट होते हैं। पर यहाँ पे हर एलिमेंट जो आ रहा है वो क्या जाएगा स्टूडेंट, सेंटर में जाएगा, क्योंकि ग्रुप का ऑर्डर ही सेंटर के बराबर हो रहा है। तो यहाँ पे इसका जो Class Equation होगा वो क्या हो जाएगा, one plus one plus one plus one plus हो जाएगा। जैसे हम यहाँ पे एक और एग्जांपल लें, के फोर ले लें, तो के फोर अबिलियन ग्रुप होता है, उसकी Class Equation क्या होता है, इसमें चार एलिमेंट होते हैं, तो one plus one plus one plus one हो जाएगा। जैसे मैं आपको बोलूँ कि जेड टेन का Class Equation लिखिए, तो जेड टेन क्या होता है, सुन अबिलियन ग्रुप होता है, तो इसकी Class Equation क्या होगी, one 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 one, ऐसे प्लस करते जाइए टेन टाइम्स, तो उसकी क्या हो जाएगी, Class Equation हो जाएगी। तो जो भी ग्रुप अबिलियन है तो उसकी जो Class Equation होती है उसमें सभी यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन वन। हम हम साइक्लिक ग्रुप के बारे में बोल सकते हैं क्योंकि every cyclic group is abelian. तो अगर कोई ग्रुप साइक्लिक भी है तो उसकी Class Equation भी इसी टाइप की होती है ना, जितनी बार एलिमेंट है उतनी बार उस, जितना ऑर्डर है उतना वन वन करके ऐड कर दीजिए, वो उसकी क्या हो जाएगी, Class Equation हो जाएगी। अब बात करेंगे नॉन अबिलियन ग्रुप के बारे में। जैसे Q8 है, Q8 हमारे पास एक नॉन अबिलियन ग्रुप होता है, तो आपको पहले ये देखना पड़ेगा कि Q8 में ऐसे कितने एलिमेंट है जो कि सेंटर में जा रहे हैं। तो सुन, मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि वन एंड माइनस वन जो होता है ये सेंटर में जाएगा, तो दो एलिमेंट हमारे पास सेंटर में जा रहे हैं, तो सुन ये वन प्लस वन हो जाएगा, राइट। एक तो वन जा रहा और एक माइनस वन जा रहा है, इसलिए इसको डिनोट करेंगे। देखो वन प्लस वन ये दिखाता है कि इसके दो एलिमेंट सेंटर में जा रहे हैं। अगर वन प्लस वन प्लस तीन बार आ रहा है, इसका मतलब तीन एलिमेंट सेंटर में जा रहे हैं, ये ध्यान देने की जरूरत है, राइट। अब अब बात करते हैं सुन अलग अलग जो आयोटा है, जे है एंड के, इनकी क्लास में कितने कितने एलिमेंट्स आ रहे हैं। तो सुन आई की जो क्लास है इसके अंदर दो एलिमेंट्स आएंगे, खुद आयोटा एंड माइनस आयोटा। ऐसे जे की क्लास में दो एलिमेंट्स आएंगे, खुद जे एंड एक माइनस जे। ऐसे के की क्लास में के जाएगा एंड माइनस के जाएगा। तो सुन हर एक की क्लास में दो दो एलिमेंट्स आ रहे हैं, तो इसकी Class Equation में two plus two plus two हो जाएगा। तो इसकी जो Class Equation होगी वो आएगी one plus one plus two plus two plus two. पर स्टूडेंट मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कभी भी आपको एग्जाम में, जैसे IIT-JAM एग्जाम है या CSIR NET exam, और आपको ये पता लगाना कि ये Class Equation है या नहीं, चार ऑप्शन दे रखे, तो आपके पास यहाँ पे एक तरीका तो ये है कि इन सबका जोड़ आठ के बराबर होना चाहिए, प्लस जितने भी हमारे पास एलिमेंट यहाँ पे दे रखे टू टू जो भी दे रखा है, ये इस एट को डिवाइड करना चाहिए, है ना। अगर बाई चांस यहाँ पे ऐसा आ जाता कि ये थ्री, मान लीजिए इसकी, अगर आपसे बोला जाए कि eight is equal to one plus one plus three plus three, तो भैया ये Class Equation पॉसिबल नहीं है, क्योंकि एट जो है वो थ्री को डिवाइड, मतलब थ्री जो है वो एट को डिवाइड नहीं कर रहा, राइट। तो ये इसकी Class Equation पॉसिबल नहीं है। तो ये ध्यान देने की जरूरत है, जब भी आप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करो तो आप इस तरह से यहाँ पे समझ सकते हो, है ना, ठीक है। तो ये ध्यान देने की जरूरत है। अब बात करते हैं स्टूडेंट S3 के बारे में। तो S3 के अंदर हमारे पास एक ही एलिमेंट ऐसा होता है जो सेंटर में जाता है, वो आइडेंटिटी एलिमेंट होता है। तो यहाँ पे वन आएगा, है ना। तो जब इसकी क्लास लिखेंगे हम तो यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा स्टूडेंट, वन आएगा, राइट, है ना। हम इसको लिखेंगे वन, राइट। अब बात करना है स्टूडेंट यहाँ पे कि टू ऑर्डर के एलिमेंट की क्लास कितनी होती है। तो स्टूडेंट टू ऑर्डर के जो एलिमेंट होते हैं उसकी क्लास में हमारे पास जितने भी टू टू ऑर्डर के एलिमेंट होते हैं वो सब चले जाते हैं, राइट। वन टू की क्लास में भी ये सब जाएंगे, वन थ्री की क्लास में भी ये सब जाएंगे, टू थ्री की क्लास में भी ये सब जाएंगे, राइट। तो स्टूडेंट यहाँ पे जो टू ऑर्डर की क्ला, क्लास टू ऑर्डर के एलिमेंट की क्लास की बात करें तो उसमें तीन एलिमेंट आते हैं, इसलिए यहाँ पे ये वन प्लस थ्री हो जाएगा। अब थ्री ऑर्डर के एलिमेंट लेते हैं, थ्री ऑर्डर की क्लास के अंदर हमारे पास थ्री ऑर्डर के एलिमेंट ही आते हैं, चाहे आप वन टू थ्री की बात करो, चाहे आप three two one three two की बात करो, राइट। तो हमारे पास यहाँ पे दो एलिमेंट्स आएंगे, तो इसकी जो Class Equation हो जाएगी वो हमारे पास इसके बराबर हो जाएगा। हम जानते हैं कि इसका जोड़ छह के बराबर और हर इसको क्या कर रहा है, छह को डिवाइड कर रहा है। और डिवाइड करने के पीछे रीजन है कि ऑर्डर ऑफ जो एलिमेंट होता है वो हमेशा ग्रुप के ऑर्डर को क्या करता है, डिवाइड करता है, इसलिए डिवाइड करना जरूरी है। अब बात करें स्टूडेंट के फोर के बारे में, मैंने आपको बताया था क्लिन्स फोर ग्रुप जो होता है वो अबिलियन ग्रुप होता है और ये एक सेल्फ इनवर्स होता है, हर एलिमेंट का इनवर्स खुद होता है, है ना, टू ऑर्डर का एलिमेंट होता है। तो स्टूडेंट यहाँ पे जितने भी एलिमेंट होंगे सबके सब सेंटर में जाएंगे और सबके सब सेंटर में जाएंगे तो इनकी जो Class Equation हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, one plus one plus one plus one हो जाएगी, राइट। तो इस तरह से यहाँ पे इसको हम समझ सकते हैं। अब बात करेंगे स्टूडेंट, एक्चुअली मैं आपको बता दूं कि dihedral group पे अभी तक मैंने कोई वीडियो अपलोड नहीं किया, पर अगर आपको लगता है कि सर हाँ dihedral group हमें समझना है तो प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइए, और मैं इसके ऊपर बहुत अच्छी बहुत जल्दी एक वीडियो लेके आने वाला हूं जहां पर dihedral group को पूरा मैं अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर दूंगा। पर मैं आपको इसकी Class Equation के बारे में थोड़ा आइडिया देता हूं। तो स्टूडेंट डी फोर जो होता है इसकी क्लास में हमेशा दो एलिमेंट आते हैं। देखो यहाँ पे थोड़ा सा आइडिया समझने की जरूरत है कि एक तो होता है D three, D five, D seven, जितने भी हमारे पास ओड वाले होते हैं, और एक होते हैं हमारे पास इवन वाले। मान लीजिए जैसे डी वन भी आएगा यहाँ पे, खैर डी वन तो छोड़ दीजिए, यहाँ से स्टार्ट करेंगे हम, एंड डी सिक्स आएगा, डी एट आएगा। तो ये ध्यान देने की जरूरत है, हमेशा इनकी क्लास में आइडेंटिटी एलिमेंट होता है, सिर्फ एक ही एलिमेंट यहाँ पे आ, मतलब आ, हमारे पास होगा जो सेंटर में जाएगा। पर स्टूडेंट जो D four, D six, D eight है ना, क्योंकि देखो नॉन अबिलियन ग्रुप जो होता है वो डी थ्री से स्टार्ट होता है, इससे पहले सब अबिलियन ग्रुप होते हैं ना, डी वन और डी टू अबिलियन होता है, तो उसके बारे में हम डिस्कस नहीं करें क्योंकि उसका हर एलिमेंट सेंटर में जाएगा। पर डी थ्री के बाद जितने भी ग्रुप होते हैं वो सब नॉन अबिलियन होते हैं। तो यहाँ पे हम बात करेंगे Class Equation के बारे में। तो यहाँ पे D four, D six, D eight जो होते हैं इनमें दो एलिमेंट आते हैं, एक तो खुद आइडेंटिटी एलिमेंट जाता है और एक हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाता है स्टूडेंट, जैसे अब आप बोलोगे सर डी फोर में कौन सा जाएगा, तो यहाँ पे ये बी स्क्वायर वाला जो एलिमेंट है ये हमारे पास क्या जाएगा स्टूडेंट, इसके आइडेंटिटी में जाएगा। अब बात करना चाहेंगे कि डी सिक्स के सेंटर में कौन होगा, तो स्टूडेंट मैं आपको बताना चाहता हूँ कि डी सिक्स के सेंटर के अंदर हम देखेंगे तो एक तो आइडेंटिटी एलिमेंट खुद होगा एंड एक six by two, student six by two मतलब थ्री, तो बी क्यूब जाएगा। ये ध्यान देने की जरूरत है ना। इस टाइप से अगर आप बात करें डी एट के बारे में, तो सेंटर ऑफ डी एट जो होगा वो हमारे पास कितना जाएगा, तो स्टूडेंट हम क्या करेंगे, एक तो आइडेंटिटी होगा और एट बाई टू मतलब ये हो जाएगा हमारे पास फोर, तो बी फोर जाएगा, है ना। तो स्टूडेंट जितने भी हमारे पास ओड वाले होते हैं, मतलब थ्री फाइव सेवन ये जितने भी होते हैं, इसमें सिर्फ एक एलिमेंट जाता है सेंटर में, पर जो इवन वाला होता है उसमें दो जाता है। तो ये जो डी फोर है इस ये हमारे पास इवन है, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ इसकी क्लास, इसके सेंटर में हमारे पास दो एलिमेंट जाएंगे, इसलिए यहाँ पे इसकी क्लास में जो Class Equation होगी यहाँ पे वन प्लस वन होगा, क्योंकि दो एलिमेंट सेंटर में जाएंगे। इन दोनों एलिमेंट को छोड़ के बाकी जितने भी एलिमेंट होंगे उनकी क्लास में दो दो एलिमेंट होंगे, इसलिए यहाँ पे इसकी जो Class Equation होगी वो होगी one plus one plus two plus two plus two होगी, राइट। तो इस तरह से यहाँ पर इसकी Class Equation हम देख सकते हैं। इसमें बात करेंगे डी थ्री के बारे में, तो डी थ्री की जो Class Equation होती है उसमें मैंने आपको बोला था कि सेंटर में एक एलिमेंट जाएगा तो इसमें वन आएगा यहाँ पे, प्लस यहाँ पे आ, बात करें आइडेंटिटी के अलावा जो दूसरे एलिमेंट होंगे, जैसे आ, हमारे पास यहाँ जो रोटेशन होते हैं वो सभी एक क्लास में जाते हैं, तो इसमें जितने भी रोटेशन होंगे वो सब एक क्लास में जाएंगे, तो दो रोटेशन आएंगे तो इसमें यहाँ प्लस टू हो जाएगा, एंड बाकी जितने भी रिफ्लेक्शन होंगे वो सब एक साथ क्लास में जाएंगे तो इसमें ये थ्री हो जाएगा, राइट। तो इसकी जो Class Equation होगी वो one plus two plus three होती है। पर स्टूडेंट इसको याद रखने का एक शॉर्ट ट्रिक होता है, जितने भी हमारे पास डी एन है इसकी Class Equation को आप इजीली लर्न कर सकते हैं। अब यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि जैसे डी डी एन की जो Class Equation होती है अगर एन ओड है तो हमारे पास इसकी Class Equation ये होती है। जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि मान लीजिए हमारे पास डी फाइव है, अगर इसकी Class Equation निकालें तो सुनिए यहाँ पे क्या आएगा हमारे पास वन प्लस ये एन आएगा यहाँ पे, मतलब फाइव आएगा, बाकी फिर हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा टू प्लस टू हो जाएगा, राइट। क्योंकि टोटल जोड़ने पर हम जानते हैं डी फाइव में हमारे पास जो एलिमेंट होते हैं वो कितने होते हैं, टेन होते हैं ना, टू एन एलिमेंट होते हैं, राइट, है ना। तो इस तरह से लिख सकते हैं। जैसे अगर आप बात करें कि एन इवन है, मान लीजिए एन इवन अगर आपको लिखना है इसकी Class Equation डी एट की Class Equation लिखनी है, राइट, तो इसमें वन प्लस वन तो होगा ही होगा, बाकी सब n by two n by two होगा, है ना, मतलब n by two n by two, बाकी two plus two plus two चलेगा। तो हम जानते हैं हमारे पास एट है तो बाई टू करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे कितना आएगा इसमें फोर, फिर बाई टू करेंगे तो फोर, एंड then बाकी क्या हो जाएगा प्लस टू प्लस टू हो जाएगा। अब आप जो लोग कितनी तक करेंगे तो हम जानते हैं डी एट में हमारे पास सिक्सटीन एलिमेंट होते हैं, तो इन सबको जोड़ने पर सोलह आना चाहिए, तो इसमें यहाँ पे हमारे पास कितना आएगा, ये इतनी बार लिखेंगे, राइट। वैसे यहाँ पे लिखा हुआ n minus two by times, तो एन माइनस टू मतलब eight by two by eight minus two by two, मतलब तीन बार लिखेंगे टू टू टू, और वैसे भी तीन बार ही लिख रहे हैं। और अगर आपको नहीं समझ में आए तो इन सब का जोड़ जो होना चाहिए वो सोलह के बराबर होना चाहिए, राइट। इस तरीके से भी आप इसको याद कर सकते हैं। सो स्टूडेंट मुझे लगता है कि Class Equation का कंसेप्ट आपको बहुत अच्छा समझ में आया होगा। स्टूडेंट मैं आपको बता दूं कि dihedral group है, साइलोस थ्योरम है, प्लस कोचिस थ्योरम है, abelian and non abelian group के बारे में, ये सब मैं आपको आने वाले क्लासेस में लेके आने वाला हूँ। बने रहिए और प्लीज़ मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगता है तो आप कमेंट जरूर करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। और लास्ट में मेरी प्लेलिस्ट आप देख सकते हैं। सुनिए मेरा नया चैनल है, इसमें मैं GATE, IIT JAM, C S I NET पे बहुत अच्छा काम कर रहा हूँ, यहाँ पे जाके देख सकते हैं। सुनिए मेरी Group Theory की पूरी की पूरी प्लेलिस्ट है जहाँ पर मैंने काफ़ी सारा ग्रुप के और रिंग के वीडियोस अपलोड कर रखे हैं। सो धन्यवाद आप सभी का बहुत बहुत, थैंक यू, बाय बाय.